Hello my dear students, today we are going to talk about your chapter, first chapter of your book. Uh, It So Happened का जो फर्स्ट चैप्टर है, how the camel got his hump. जैसे कि आप देख भी पा रहे होंगे ये कैमल है, ठीक है। इसका फर्स्ट पार्ट हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, मैं आपको समझा चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप डिस्क्रिप्शन नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको वो वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। तो आज हम जो सेकंड पार्ट है आपके स्टोरी का, आपकी बुक में जो सेकंड पार्ट आपने देखा होगा वहाँ से पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करते हैं उससे आगे क्या होता है। कहानी में मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया है कि एक ऊँट होता है, बहुत लेजी होता है। ह्यूमन बीइंग शुरू से शुरू में जब मनुष्य ने जानवरों को पालतू बनाना शुरू किया था उसके बारे में कहानी है। तीन जानवर ईमानदारी से काम करते हैं, हॉर्स है, बैल है, डॉग है, लेकिन जो कैमल है वो बहुत ज़्यादा लेजी होता है। इनकी वजह से इनको एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है इन तीनों को, और उसकी वजह से परेशान हो जाते हैं। और जिन इसमें एक स्पिरिट होती है उससे शिकायत करते हैं, तो जिन कैमल को एक श्राप टाइप का दे देता है कि भाई तुम्हारे पीछे एक बैक में जो है एक हम्प होगा, जो कुबड़ होगा, उसकी वजह से तुम्हें जो है इतनी ताकत मिल जाएगी कि तुम दो तीन दिन, तीन दिन तक बिना खाए पिए जो है काम कर सकते हो, ठीक है। तो आगे देखते हैं सेकंड पार्ट स्टोरी का आज हम। तो स्टूडेंट्स यहाँ से हम पढ़ते हैं, सेकंड पार्ट है, the jinn rolled himself up in his dust cloak. अब जो जिन है वो अपने आप को फिर से रोल्ड कर देता है, यानी कि चारों तरफ से घूमते हुए गायब होता है himself in a dust cloak. Cloak का मतलब यहाँ पे लबादा है, डस्ट में जो ढका हुआ है वो होता है, वो धूल जैसी चीज़ चारों तरफ से, मैंने तुम्हें वीडियो में भी दिखाया है फोटो में, तो उसमें ढका हुआ वापस रोल करता है। And took a walk across the desert, और डेजर्ट में एक वॉक पे चला जाता है, एक यात्रा पे चले जाता है। एंड फाउंड the camel, और कैमल को पाता है looking at his own reflection in a pool of water, जो कि लुकिंग मतलब देखते हुए, एट हिज ओन रिफ्लेक्शन अपनी ही इमेज को, रिफ्लेक्शन का मतलब है इमेज, अपनी ही रिफ्लेक्शन को जब आप पानी में देखते हैं तो आपको अपनी शक्ल दिखाई देती है, तो वैसे ऊँट भी कर रहा था, पानी में देख के अपनी शक्ल को देख रहा था। My friend said the jinn, जिन उसको बोलता है ऊँट को कि मेरे दोस्त, what is this I hear of your doing no work, कि यह क्या है, मैंने तुम्हारे कुछ काम नहीं करने के बारे में सुना है, ठीक है। तो आगे वो कहता है द जिन सेट डाउन, जिन जो है नीचे बैठ जाता है फिर, with his chin in his hand, अपनी चिन को जो ठुड्डी होती है उसको उस अपने हाथ में लेते हुए, फोटो में भी आपने देखा होगा, एंड बिगिन टू थिंक, और शुरू कर देता है सोचना, अ ग्रेट मैजिक, एक बड़ा जादू सोच, सोचना शुरू कर देता है वो फिर।
While the camel looked at his own reflection in the pool of water, जबकि जब कैमल जो है अपनी जो ओन, ओन का मतलब अपना निजी रिफ्लेक्शन मतलब इमेज, अपनी शक्ल जब वो पानी में देख रहा था, उसी दौरान जो जिन है उसने एक जादू करने का सोचा, क्योंकि उसके अंदर बहुत जादुई ताकत होती थी। जैसे कि मैंने आपको बताया वो स्पिरिट है, वो किसी भी रूप को धारण कर सकता है, तो एक जादू करता है। You have given the three extra work ever since, आपको दिया जा चुका है। You have given the three extra work ever since, the three मतलब उन तीनों का एक्स्ट्रा वर्क जो अभी तक उन्होंने किया है, since Monday morning, Monday morning से उन तीनों ने जो है एक्स्ट्रा वर्क किया है, उस काम को तुम्हें दिया जा चुका है। All on account of your idleness, और ये सब जो है तुम्हें जो दिया गया है, ऑन अकाउंट का ऑफ का मतलब होता है कि परिणाम स्वरूप ऑफ योर आइडलनेस, तुम्हारी जो लेजीनेस है, जो तुम्हारा निरर्थकता है, खाली बैठना है, उसकी वजह से। सेड द जिन, ऊँट को जिन ने कहा। And he went on thinking with his chin in his hand, अब वो फिर जो है सोचना शुरू कर देता है जिन। उसके बाद क्या होता है, Humph said the camel, camel ने जिन को देख के भी कोई भय प्रकट नहीं किया और उसने हम्प का, हम्प का जैसे कि मतलब मैंने तुम्हें बता दिया घृणा प्रकट करना होता है, छी जैसे हम बोलते हैं, तो कैमल ने ऐसे कहा, I shouldn't say that again if I were you said the jinn. I shouldn't say that again, मैं इसको दोबारा बिल्कुल नहीं बोलता, इफ़ आई वर यू, यदि मैं तुम्हारी जगह पे होता, सेड द जिन, जिन ने उसको कहा, किसको कहा, कैमल को कहा कि मैं इसको ऐसा बिल्कुल नहीं कहता जैसे कि तुम बोल रहे हो, ठीक है, क्या बोल रहे हो, हम्प, अगर मैं तुम्हारी जगह पे होता। You might say it once too often, आप इसको एक बार बोल सकते थे लेकिन तुम इसको बहुत ज़्यादा बार बोल रहे हो जिससे कि मुझे गुस्सा आ रहा है। I want you to work, मैं चाहता हूँ कि तुम काम करो। And the camel said hump again, और कैमल ने फिर से हम्प बोल दिया जिससे जिन को क्या हो गया, गुस्सा आ गया। बट नो सूनर, लेकिन ज्यों ही हैड ही सेड इट, जैसे उसने हम्प को बोला, then he saw his back, तब ऊँट ने अपनी बैक को देखा, अपनी पीठ को देखा, क्योंकि वो पानी में देख रहा था और पानी में अपनी शकल को देख रहा था। दैट की he was so proud of, अपनी बैक पीठ को उसने देखा, ठीक है, जिसका कि उसको he was so proud of, जिस पे उसको बहुत ज़्यादा गर्व था, घमंड होता था ऊँट को अपनी पीठ पे। Puffing up and puffing up into a great big hump, उसकी जो पीठ थी वो पफ अप हो रही थी, पफिंग अप का मतलब फूल रही थी, स्वेलिंग उसकी पीठ पे होने लग गया, जैसे कुबड़ उसका बनने लग गया, मतलब ये समझ लो आप, ठीक है। Into a great big hump, एक बड़े हम्प के रूप में, एक कुबड़ के रूप में उसकी पीठ जो है ऊपर होने लग गई। तो जो मैजिक जो है यहाँ पे किसने कर दिया, जिन, ठीक है, जिन ने क्या कर दिया यहाँ पे मैजिक कर दिया, उस पे उसके पीछे कुबड़ बना दिया। अब आगे देखो आगे क्या होता है।
Do you see that said the Jinn. जिन ने उसको बोला कि क्या तुम देख रहे हो, अपने देखते हो, अपने पीछे देख रहे हो कुबड़, अपना हम्प पीछे, जैसे यहाँ पे हम्प का मतलब लिखा हुआ भी है, ठीक है। That is your very own hump that you have brought upon your very own self by not working. ये तुम्हारा, that is your very own hump, ये तुम्हारा अपना ही हम्प है, अपना ही कुबड़ है। That you have brought upon, जिसको कि तुमने पैदा कर दिया है, बड़ा कर दिया है, पाल पोस दिया है। Your very own self by not working, अपने आप तुमने इसको पैदा किया है काम नहीं करने के कारण। बाय नॉट वर्किंग मतलब काम नहीं करने के कारण। Today in Thursday is Thursday, आज बृहस्पतिवार है, थर्सडे है। And you have done no work since Monday, और तुमने मंडे से, सोमवार से कोई भी काम नहीं किया है। व्हेन द वर्क बिगन, जब काम शुरू हुआ था। Now you are going to work, अब तुम काम करने जा रहे हो, तुम्हें काम करना है। जिन ने ऊँट, ऊँट को बोल दिया, कैमल को बोल दिया। अब देखो आगे क्या होता है। How can I said the camel with this hump on my back. अब कैमल बोल रहा है कि भाई मैं कैसे काम करूँगा, मेरी पीठ में इतना बड़ा हम्प बन गया है, इतना बड़ा कुबड़ हो गया है, वो घबरा गया था, ठीक है। That has a purpose said the Jinn. जिन ने कहा कि भाई इसका भी एक उद्देश्य है, ये जो तुम्हें हम्प दिया गया है इसका भी क्या है, पर्पज़ है, उद्देश्य है। All because you missed those three days, और ये सब इसलिए है क्योंकि यू मिस्ड, तुमने मिस कर दिया, दोज थ्री डेज, उन तीन दिनों को। You will be able to work now for three days without eating, इसीलिए यू विल बी एबल, आप योग्य हो गए हैं, वर्क नाउ, काम करने के, फॉर थ्री डेज, फॉर थ्री डेज मतलब तीन दिन के लिए, विदाउट ईटिंग मतलब बिना खाए, because you can live on your hump, क्योंकि आप अपनी जो हम्प है इस पे तीन दिन तक जीवित रह सकते हो, इसलिए मैंने आपको हम्प दी है क्योंकि आपको तीन दिन का काम क्या करना है, पूरा करना है बिना खाए पिए। And don't you ever say I never did anything for you, और आप कभी ये मत कहना कि मैंने तुम्हारे लिए कभी कुछ नहीं किया। Come out of the desert and go to the three and behave, अब डेजर्ट से बाहर आओ, डेजर्ट से बाहर आओ और गो टू द थ्री, उन तीनों जानवरों के साथ जाओ और बिहेव मतलब अपना काम करो। चलो आगे देखते हैं क्या होता है। And the camel went away to join the three, और अब कैमल जो है वहाँ से चले गया उन तीनों जानवरों को ज्वाइन करने के लिए, एंड ज्वाइन मतलब उनसे साथ मिल के काम करने के लिए। एंड फ्रॉम दैट डे, उस दिन से, टू दिस, इस दिन तक, the camel always wear a hump, उस दिन से लेकर आज तक जो है कैमल का हमेशा एक हम्प होता है। वी कॉल इट हम्प, हम इसको हम्प बोलते हैं। नाउ, अब, नाउ मतलब अब, not to hurt his feelings, ताकि उसकी भावनाओं को कोई ठेस ना पहुंचे। बट He has never yet caught up with the three days that he missed at the beginning of the world and he has never yet learned how to behave. लेकिन अब वो एक चीज़ और बोल रहा है कि but he has never yet caught up with the three days लेकिन अभी तक वो जो है, वो जो तीन दिन उसकी थे, जो छूट गए थे काम के, उनको अभी तक पूरा नहीं कर सका है। यानी कॉट अप का मतलब पकड़ नहीं पाया है वापस। That he missed at the beginning of the world जिसको कि उसने मिस कर दिया था एट द बिगिनिंग ऑफ जब दुनिया शुरू हुई थी उस समय। And he has never yet learn how to behave और वो अभी तक भी यह नहीं सीख पाया है कि कैसे जो है अच्छे से काम करना है। तो यहाँ पे ये आपको एक मॉरल लेसन देने की कोशिश की गई है कि आपको कभी भी लेजी नहीं होना चाहिए। जब आप एक बार पीछे छूट जाते हो, रेस में हो चाहे किसी भी चीज़ में हो, लाइफ में किसी भी फील्ड में, तो जब आप पीछे छूट जाते हो एक बार तो आपको उस पीछे वाले पीरियड को कवर करना बहुत मुश्किल हो जाता है और वहाँ से बाहर निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है। This is the moral from this story to you. I hope ये स्टोरी आपको डेफिनेटली पसंद आई होगी और अगर आपको ये पसंद आई है और नेक्स्ट स्टोरी और भी स्टोरीज आपकी जो बुक की है वो आप चाहते हैं कि आप वो देखना चाहें या, या आपकी जो दूस, दूसरी बुक है उसकी भी जो स्टोरीज़ हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, शेयर करें। Thank you for watching.